कोरोना वायरस के कारण कई क्षेत्रों पर असर देखने को मिला है, तो वहीं अब कोरोना संकट के चलते देश की पहली कॉरपोरेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस को पर्याप्त यात्री नहीं मिल रहे, जिस वजह से इसका परिचालन बंद किया जा रहा है। जहां आज से लखनऊ दिल्ली तेजस एक्सप्रेस 24 नवंबर से अहमदाबाद मुंबई तेजस ट्रेन को अगले आदेश तक के लिए रद्द किया जा रहा है। कोरोना के चलते लखनऊ दिल्ली तेजस का परिचालन मार्च में बंद कर दिया गया था। हालांकि सात महीने बाद इसे 17 अक्टूबर को पटरी पर फिर से उतारा गया, लेकिन अब फिर से तेजस पर कोरोना का ग्रहण लग गया है। आपको बता दें कि तेजस का संचालन भारतीय रेलवे की ही कंपनी आईआरसीटीसी करती है। आईआरसीटीसी के राष्ट्रीय प्रवक्ता सिद्धार्थ सिंह ने बताया कि कोरोना की वजह से सिर्फ तीस फीसदी यात्रियों के साथ गाड़ी चलाने पर काफी घाटा हो रहा था, जिसके कारण तेजस को बंद करना पड़ रहा है। मौजूदा कोरोना संकट में सुधार आने के बाद अब तेजस को फिर से शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि तेजस ट्रेन को आज से बंद किया जा रहा है और इसकी वजह है सिर्फ और सिर्फ यात्री भार तीस फीसदी होना। जाहिर सी बात है, कोरोना के कारण इसे पहले बंद कर दिया गया था, लेकिन फिर इसे चालू किया गया और अब फिर से कोरोना के कारण क्योंकि यात्री भार कम है, इस वजह से इस ट्रेन के परिचालन में घाटा हो रहा था और इसी को देखते हुए इसे अगले आदेश तक बंद कर दिया गया है। आज से तेजस के पहिए थम जाएंगे क्योंकि रोज लाखों का घाटा यहां पर हो रहा था। तो वहीं इस खबर पे ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ दिल्ली से bureau chief Prashant Sharma phone line पर जुड़े हैं। जी प्रशांत, जिस प्रकार से पहले जब लॉकडाउन लगा था तब इसे बंद किया गया था, लेकिन बाद में इसे फिर से चालू किया गया और अब तेजस के मैनेजमेंट ने कहा है क्योंकि यात्री भार सिर्फ तीस फीसदी रह गया है और इस वजह से लाखों का घाटा हो रहा है, इसलिए आज से इसे फिर से बंद कर दिया जाएगा। क्या कुछ अपडेट है इस खबर को लेकर?
जी उमंग जी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि तेजस पहली ट्रेन थी जो कॉरपोरेट तरीके से इस देश में चलाई जा रही थी और रेलवे का प्राइवेटाइजेशन उसके माध्यम से किया जा रहा था, लेकिन उसमें भारी घाटा कोरोना संक्रमण के चलते देखने को मिल रहा है। रेलवे को लाने के लिए तेरह लाख रुपए उसके लिए मिलते थे एक फेरे के लिए, लेकिन अभी जो ट्रेन चला रहे हैं उनसे जो जानकारी मिली है कि नौ लाख का घाटा हर फेरे में हो रहा था, यानी सिर्फ चार लाख का रेवेन्यू आ रहा था। दिल्ली से लेकर लखनऊ तक जाने वाली इस ट्रेन को इसलिए आज से बंद कर दिया गया है कि अगले आदेश तक जब तक लगेगा नहीं कि यात्री संख्या उस स्तर पर आ रही है कि जिससे इसको घाटे से उबारा जा सके, तब तक इस ट्रेन को नहीं चलाया जाएगा। जी।
जी बिल्कुल प्रशांत, और जाहिर सी बात है कोरोना संक्रमण के चलते ही एक जो सबसे बड़ी वजह है कोरोना संक्रमण के चलते ही यात्री भार क्योंकि कम है, तो क्या अब रेलवे ने अग्रिम आदेश तक हालांकि इसे बंद तो कर दिया गया है, लेकिन आगे जो उस ट्रेन से जो यात्री सफर करते थे उनके लिए कोई वैकल्पिक व्यवस्था है या जो पहले से चली आ रही थी वही व्यवस्था लागू रहेगी?
नहीं, अभी कोई वैकल्पिक व्यवस्था चालू नहीं की गई है और लखनऊ के रूट की जितनी भी ट्रेनें हैं उनमें यात्री भार कम देखने को मिल रहा है। बीच में यात्री भार काफी ज्यादा था, इस कारण तेजस को भी चला दिया गया था, लेकिन रेलवे को जब लगा कि काफी घाटे का सौदा साबित हो रहा है तो तेजस को बंद करना पड़ा, क्योंकि जैसे 400 लोग टिकट बुक कराते थे लेकिन 250 से भी कम लोग पहुंच रहे थे, यानी कि ट्रेन का जो संचालन का मिनिमम कॉस्ट निकल के आना चाहिए रेलवे का, वो भी नहीं मिल पा रहा था, तो उसको देखते हुए बंद किया गया।
जी। जी। जी।
इसलिए वैकल्पिक व्यवस्था तो अभी इसकी कोई की नहीं गई है, क्योंकि जो ट्रेन ऑलरेडी यहाँ से चल रही है दिल्ली से लखनऊ के बीच में, उनमें भी यात्री भार वो निकल कर नहीं आ रहा है कि जिससे रेलवे को संचालन करने में कोई फायदा नजर आए। तो उम्मीद की जाती है कि जब तक कुछ हालात सही नहीं होंगे तब तक ट्रेनों का संचालन सुचारू रूप से दिल्ली और लखनऊ के बीच में भी नहीं हो पाएगा। जी।
जी बिल्कुल प्रशांत, बिल्कुल आपने सही कहा। और जाहिर सी बात है यात्री भार कम होने की वजह से रेलवे को भी घाटा हो रहा है और यही एक बड़ी प्रमुख वजह है कि तेजस का संचालन आज से बंद किया जा रहा है। फिलहाल इस खबर पे तमाम जानकारी देने के लिए प्रशांत आपका बहुत बहुत धन्यवाद।